देश में हो रहे निजी करण को खत्म करने और निजी कमपनियों में आरक्षन की मांग को लेकर गुरुवार को भीम आर्मी ने जिला प्रशासन को ग्यापन स्वापा इस दोरान भीम आर्मी ने कॉंग्रेस पर बहुजनों की आवास को नहीं उठाने का आरूप भी लगाया इसक्रम में इंदौर में भी भीम आर्मी के एक प्रतीनिधी मंडल ने जिला प्रशासन से मुलाकात कर राश्च पती के नाम एक ग्यापन स्वापा है जिसमें निजी करण को रोकने और निजी शेत्र में भी आरक्षन की प्रक्रिया लागू करने की मांग की गई है इस दोरान भीम आर्मी इंदौर के अध्यक्षिव विनय यादव आमबीटकर ने कॉंग्रेस को आरे हाथ हो लेते हुए कहा कि वो भी बीजेपी के साथ साजिश में मिली हुई है जिसके कारण आज बहुजनों को अपनी आवाज उठाने के लिए सडकों पर उतरना पड़ हैं भाजपा सरकार इस पर निजी करन कर रही है हर डिपार्टमेंट में सरकारी डिपार्टमेंट में उसके विरुद्ध हम लोग ये ग्यापन से ओपना आया है हमारे भीम आर्मी के सिस्थापक बड़बाई चंशका राजाज जी विने रतन सिंग जी के आदेश अनुसार सभी जीलों में हमारे भीमार्मी के साथ ही ग्यापन दे रहे है निजी करन के विरुद्ध और निजी चेत्रों में भी आरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए हम लोग ग्यापन दे रहे है इसमें मुखी रूप से यह है कि हम लोग आज जो हमारा आरक्षण को निजी करन के द्वारा रोज कुरेत कुरेत के खतम किया जा रहा है हम वो सोच समझते हैं कि यार हम लोगों को जो हम लोगों को जो अधिकार बाबा साब अंबेट कर देकर के गए थे वो अधिकार हमारे खतम होने जा रहा है हम जाते हैं कि भाई नीजी करन रुका जाए और भाजपा सर तुल wtedy दो और हमसमझते हैं कि इसमें Congress सरकार भी मिली हुए इनके साथ में क्यूき विपक्ष की भूमिका अभ भी Congress सरकार रोते हैं लेकिन भूमिका में नहीं है Congress सरकार कभी भी अन्याका HEY उमारे जनता है उसके अधिकारों के लिए सड़कों पागे कोई लड़ाई नहीं लड़ रही है, कोई बात नहीं रख रही है, अभी तक नीजी करंड का भी उनने विरोध नहीं किसी प्रकार से, बोजोनों के उपर रोज अत्याचार होते हैं, उसका कोई विरोध नहीं करती सरकार. तो कही ना कही हमें लगता है कि बाचपा और कॉंग्रेस दोनों मिलकर के काम कर रही है और हम इस चीज़ का विरोध करते हैं हम यह समझते हैं कि अगर हम जिन लोगों को वोड कर रहे हैं हम जिन लोगों के लिए हम लोग यहां पर हैं वो लोग हमारी बात में रखेंगे सरकार के सामने तो हम लोगों को सड़क पर आना पड़ेगा और इस प्रकार से हमको ग्यापन देना पड़ेगा यह ग्यापन हम महा महीम राष्टपती मोदे जी को दे रहे हैं बता दें कि विपक्ष हमेशा से मोती सरकार पर सरकारी नौक्रियों और आरक्षन को खत्म करने का आरोब लगाता रहा है इंद और से MP News के लिए धरमेंद्रिया दफ की रिपोर्ट